नमस्कार आप सबी का स्वागत है कपशप निउस में शारुक खान अपना ओफिस करीब तीन महीने पहले बीएमसी को दे चुके हैं यहाँ बिना लक्षन वाले मरीजों के लिए क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया है अब इस ओफिस को क्रिटिकल मरीजों के लिए आईसीउ में तबदील कर दिया गया है शारुक ने अपने ओफिस की चार मंजिला इमारत अप्रेल में बीएमसी को दी थी शारुक खान करोना मामारी फैलते ही कई राज्य सरकारों की मदद के लिए आगया चुके हैं उन्होंने अपना खार स्थित चार मंजिला ओफिस बीएमसी को कॉरंटाइन सेंटर बनाने के लिए दिया था अब शानिवार को इसे 15 बेड़ वाले आईसीउ में बदल दिया गया है ये काम शारुक के मीर फाउंडेशन और हिंदुजा हॉस्पिटल ने मिल कर किया है शारुक ने अपने ओफिस की बिल्डिंग अप्रेल में दे दी थी लेकिन मई तक बीएमसी ने इसे नहीं लिया क्योंकि डॉक्टर्स की कमी थी हिंदुजा अस्पिताल की डॉक्टर अविनाश सूपे ने बताया कि महामारी में इस वक्त जादा आईसीउ बेट की जरूरत है जिन में ऑक्सिजन टैंक और वेंटिलेटर भी हो रिपोर्च के मताबिक जब इस वस्पताल में कॉरिंटाइन सेंटर था तो 66 लोग एडमिट थे इन में से 54 लोग ठीक हो कर डिस्चार्ज हो चुके हैं वही 12 लोगों को दूसरी जगा शिफ्ट कर दिया क्योंकि आईसीउ के लिए स्पेस की ज़रूरत थी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करे शेयर करे और चैनल को सब्सक्राइब करे तब तक के लिए धन्यवाद